आप देख रहे हैं फुल स्टॉप, मैं हूं आपका साथी सौरभ द्विवेदी। आज हम Banda में हैं, बुंदेलखंड का वो जिला जो देश के कोने-कोने में सिर्फ इसलिए प्रसिद्ध है कि बदमाश, गुंडई और दादू भैया इन सब नामों के लिए बहुत प्रसिद्ध था। लेकिन कहते हैं पीढ़ियाँ पहचान को बदलने लगती हैं। ऐसे ही Banda के एक युवा कलाकार डायरेक्टर praveenchauhan आज हमारे साथ हैं। इनसे बात करेंगे कि कला के क्षेत्र में कैसे आए, इनकी पहले की पृष्ठभूमि क्या थी। स्वागत है आपका बुंदेलखंड से और हमारे साथ फुल स्टॉप में।
बहुत बहुत आभार आपका। और मैं praveenchauhan हूँ, बुंदेलखंड से निर्माता निर्देशक।
Pravin जी, आप युवा हैं, कला के क्षेत्र में आने का क्या बड़ा कारण रहा?
सबसे बड़ा कारण था मेरा इस कला के क्षेत्र में आने का, जो भी हमारे यहाँ की प्रतिभाएं हैं जो यहाँ पर अपना प्रदर्शन नहीं दिखा पा रही, क्योंकि यहाँ पर अभी भी बहुत से कलाकारों को, यहाँ पे क्षेत्रीय कलाकारों को मंच नहीं है अपनी प्रतिभा दिखाने का। तो मेरा एक प्रयास था कि क्यों ना यहाँ के कलाकारों के मंच प्रदान किया जाए, जिससे यहाँ की प्रतिभाएं सब जगह आएँ। और बुंदेलखंड की जो लोकेशन है, जिनको लोग कह देते हैं कि यहाँ पर, जैसे हमारे Banda में भी बहुत सी ऐसी लोकेशन है जहाँ कहते हैं कि यहाँ कुछ नहीं हो सकता, तो हम चाहते थे कि ये लोकेशन सबकी नज़रों पे आए, जिससे बाहर की जो टीम है, बाहर की जो कंपनियां हैं, बाहर की जो फिल्में बनती हैं, बड़ी फिल्में बनती हैं, वो यहाँ पर आएँ, क्षेत्रीय कलाकारों को मौका मिले और हमारी लोकेशन पर आकर शूट भी करें।
अच्छा, प्रतिभाओं के लिए काम करना था, तो हमें जो जानकारी मिली आपके बारे में, आपका अपना खुद का कॉलेज है, शिक्षा के क्षेत्र में एक बड़ा काम है, माता जी का पैतृक काम है। आप चाहते तो वहाँ से भी प्रतिभाओं को निखार सकते थे, ऐसा क्यों कि आपने कला के क्षेत्र को चुना?
वो एजुकेशन डिपार्टमेंट से पूरा रिलेटिव है, तो उससे क्या था कि हम सिर्फ एक शिक्षा विभाग को ही प्रमोट कर पाते, लेकिन एक तरीके से देखा जाए तो कई प्रतिभाएं और कई तरीके की कलाएं होती हैं इंसान के अंदर। तो मैं चाहता था कि जो ये एक्टिंग, डांसिंग, सिंगिंग जितनी भी इसके डिपार्टमेंट हैं हमारी इस लाइन के, तो उनको भी मौका मिले, वो भी अपनी प्रतिभा दिखा पाएँ, क्योंकि यहाँ पर बहुत टैलेंट है यहाँ के कलाकारों के पास।
अच्छा, आपने मूवी बनाने को सोचा, कौन सा ऐसे विषय रहे जो आपको छू गए, मन को स्पर्श हुए, और क्या संदेश देने के लिए आपने बनाया अब तक?
मैंने अधिकतर जितने भी हम लोग एक सामाजिक भी फिल्में बहुत सारी बनाई हैं। मैंने सबसे पहले तो एक बनाई थी, एक सबसे पहले तो एक एल्बम लाया था स्ट्रगल फॉर डांस करके, उसमें आठ गाने थे। उसमें हम लोगों ने कम से कम तीन से चार हज़ार स्कूली बच्चों को और कलाकारों को मौका दिया था। उसमें आठों गाने अलग-अलग प्रकार के थे। शंकर जी, महादेव जी का भी गाना था, वंदे मातरम सॉन्ग भी था।
उसके बाद एक मैंने फ़िल्म बनाई थी आर्जित्या, वो हमारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पर आधारित थी वो फ़िल्म। उसके बाद हम लोग एक संचेतना शॉर्ट फ़िल्म बनाया था जिस पे हमारी जल की समस्या हमने दिखाई थी। फिर हमने बनाई Badtouch, उस पर नारी शक्तिकरण, नारी सम्मान को प्रदर्शित किया। फिर मैंने गैंग्स आफ बुंदेलखण्ड बनाई थी, उसमें हमने थोड़ा सा बुंदेलखण्ड का एक दबंगई लुक दिया था, जैसे भी अपने क्षेत्र में पुराना समय था। फिर मैंने UP90 web series बनाई थी, उस पर हमने बुंदेलखण्ड के एक मतलब जो हमारा पहले का पैटर्न था, एक, एक दबंगई हुआ करती थी, एक सिस्टम था कि बंदूकों का बड़ा शौक था यहाँ पर, तो उसको हम लोगों ने प्रदर्शित किया था।
बिल्कुल। अच्छा, आपने इतने विषय पर फ़िल्म बनाई, समाज को संदेश देना चाहा, लेकिन जहाँ से आप जुड़े रहे शिक्षा विभाग से, क्या कभी आप भविष्य में शिक्षा विभाग में फैले हुए भ्रष्टाचार पर, शिक्षा विभाग में जितनी अनियमितताएँ आ गई हैं, जैसे अभी प्राइवेटाइजेशन में बहुत सारी अनियमितताएँ आपको मिलेंगी, इस पर कभी आप मूवी बनाने को सोच रहे थे या कभी सोचेंगे?
मेरे मैंने सोचा था कि मैं ये करूँगा, लेकिन अब जिस तरह की अब शिक्षा विभाग में भी बहुत सारी प्रोग्रेस हुई है, उन्नति हुई है, डेवलप हुआ है, अब सुधार तो काफ़ी हो रहा है और हुआ भी है। तो देखता हूँ, अगर मुझे लगेगा आगे कि इस सब्जेक्ट पे बनाना चाहिए तो मैं निश्चित बनाऊँगा।
जी जी। अच्छा, आप एक निर्देशक होने के नाते बुंदेलखंड में जो प्रतिभाएँ हैं, कलाकार हैं, उनसे आपके रिश्ते कैसे डेवलप होते हैं, कैसे वो आप पर कैसे विश्वास करते हैं, आप दोनों का चूँकि एक रिश्ता बहुत मायने रखता है किसी भी प्रोजेक्ट को पूरा करने में, उसको कैसे आप डेवलप करते हैं?
सबसे बड़ी बात होती है किसी भी रिश्ते के लिए कि अगर हम फिल्म के रिश्ते रिलेशन की बात करें कि कलाकार इतना विश्वास करते हैं, आपका काम आना, यानी कि जो आप काम कर रहे हैं वो पब्लिक के बीच में आना चाहिए। बहुत सी प्रोजेक्ट की शुरुआत होती है, लोग आते हैं, शूटिंग करते हैं, लेकिन वो काम कहीं दिखते नहीं हैं। आज तक हम लोगों ने जितने भी काम अनाउंस किए हैं उनको हम लोग पब्लिक के बीच में लाए हैं, किसी भी तरह लाए हों लेकिन वो लाए हैं। तो ये पब्लिक के मन में एक विश्वास होता है कि नहीं, Praveenchauhan अगर ये काम कर रहे हैं तो निश्चित ही ये काम आएगा। और जाहिर सी बात है कि मैं जो काम करता हूँ तो मैं, ये सब हमारा परिवार है, ये फैमिली है, जितने भी कलाकार हम अपने बुंदेलखंड के हैं तो हम लोग एक फैमिली की तरह काम करते हैं, सब एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं, मदद करते हैं, तो एक दूसरे पर ऑटोमेटिक हम लोग का ऐसा विश्वास बना हुआ है।
अच्छा, ये काम आप खुद को उभारने के लिए करते हैं या फिर बुंदेलखंड को उभारने के लिए करते हैं?
मैं यही कहूँगा कि अगर मुझे खुद को उभारना होता तो मैं निश्चित ही मुंबई में होता, और वैसे भी सबको पता ही कि मैं टी सीरीज़ से मेरा सॉन्ग भी आ चुका है और मैं वहाँ पर चाहता तो बहुत ज़्यादा स्टैंड कर सकता था, मुझे बहुत सारे मौके मिल रहे थे वहाँ पे, लेकिन मेरे अंदर ये नहीं था, मुझे ये था कि बुंदेलखंड को बढ़ाना। और दूसरी बात क्या होती है, मेरे किसी भी प्रोजेक्ट को आप देखेंगे उस पर बुंदेलखंड के ज़्यादा से ज़्यादा कलाकारों को मैं मौका देता हूँ, सिर्फ मैं बस नहीं दिखता। अगर मैं ही बस करना चाहूँ तो मैं अपने ऊपर ही गाने बनाने लगूँ, सिर्फ अपने लिए करूँ, लेकिन मैं पूरे बुंदेलखंड में ओपन ऑडिशन रखता हूँ, कोई भी आ सकता है, मौके देता हूँ, तो ये मैं बुंदेलखंड के लिए ही कर रहा हूँ।
अच्छा, तो कलाकारों को तो जो रास आता है तो मुंबई का मौसम रास आता है। बुंदेलखंड के मौसम के साथ कैसे एडजस्टमेंट करते हैं?
यहाँ पे यहाँ का जो मौसम है, वो तो ये मान लीजिए कि बहुत बड़ा अपने आप में एक चैलेंज है शूट करना। अभी हाल ही में जो हम लोगों ने अभी सीरीज़ बनाई UP90 सीजन 2 जो हमारा आ रहा है, ये तो हमारे लिए बहुत ही बड़ा चैलेंज था। इतनी धूप, इतनी गर्मी, अब तो 50 पारा हो चुका है और हम लोग जब कर रहे थे तो पैंता पैंतालीस था। तो बड़ा यहाँ पे बड़ा कठिन है, लेकिन कहते हैं कि बुंदेलखंड के खून में एक जोशी होता है, करना है तो फिर करना है, तो फिर करते हैं उसे।
बिल्कुल। मतलब आपने बुंदेलखंड की उस नब्ज को टटोल लिया है। आपने कला के क्षेत्र में टटोला और करना है तो करना है, जो बात आपने कही तो पहले भी करते थे, गुंडई, छिनैती, मारना धारना, वही सब तो आपकी मूवी में रहता होगा।
मूवी में मेरा ये टारगेट रहता है कि जैसे कि आज पहला तो होता है कि पब्लिक को क्या चीज़ पसंद आ रही है, कौन सी चीज़ें आजकल चल रही हैं, तो हम लोग यही फोकस करते हैं। और स्टोरी का हमारा क्या काल्पनिक स्टोरी है, कोई मतलब ये नहीं कि हम बुंदेलखंड की ही किसी चीज़ को हम प्रदर्शित कर रहे हैं, इस पे तो काल्पनिक स्टोरी रहती है।
बिल्कुल।
दूसरा क्या होता है कि जो मेन है हमारा कि मेन टारगेट होता है यहाँ के लोकेशन और सभी जो कलाकार हैं उनकी प्रतिभा सामने आए, लोग देखें कि अरे यार ये तो अपने क्षेत्र का ये ऐसा कर रहा है, इसके बारे में तो हमने कभी सोचा नहीं था कि ये ये भी कर सकता है। तो मेन फोकस हमारा उस पर है।
अच्छा, आप दिखने में सुंदर हैं, अगर आप बांदा के बजाय, बुंदेलखंड के बजाय महाराष्ट्र में रहते, मुंबई में रहते और जैसा कि आपका गाना रिलीज हो ही चुका है, तो नहीं लगता आपको कुछ ज़्यादा सुहाने मौसम में रहते? हो सकता है कि आसपास जैसे प्रचार में लड़कियां दिखती हैं, ऐसा कुछ एक माहौल के बीच, और यहाँ में एक अंतर तो है ना।
जी बिल्कुल अंतर है, लेकिन कहते नहीं है कि जितना सुकून घर में होता है वो कहीं नहीं होता है। मुंबई में भी रहा हूँ मैं और रह भी सकता था, बहुत कुछ वहाँ पे मुझे मौके मिले हैं, लेकिन अपने क्षेत्र के लिए एक शुरू से ही मेरे को था कि क्षेत्र के लिए करना है, तो कुछ करना है तो बहुत सी चीज़ें हमें त्यागनी भी पड़ेंगी, तो इसी उद्देश्य से मैं अपने क्षेत्र के लिए पूरा काम कर रहा हूँ।
तो क्या लगता है आपको, चूँकि देखिए जब आप काम करने के लिए आते हैं, किसी भी क्षेत्र में आप काम करें, कुछ निगेटिव पॉइंट्स मिलते हैं, उंगली खड़े करने वाले लोग, भले उनको ये नहीं पता चलता कि ये तीन उंगलियां और एक अंगूठा ऐसे हमारी तरफ भी हो गया है, एक उंगली ज़रूर दिखाते हैं। तो जब वो निगेटिविटी आती होगी तब तो आपको दुख होता होगा ना कि यार मैं बुंदेलखंड के लिए कर रहा हूँ और ये लोग मुझ पर उंगली उठा रहे हैं। उस वक्त आप अपने आप को कैसे मोटिवेट करते होंगे और उन लोगों से क्या कहना चाहेंगे?
मैं तो यही कहूँगा कि देखिए बुंदेलखंड के लिए मैं कर रहा हूँ और वो स्वयं रहकर भी देख रहे होंगे कि यहाँ पर किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है, और जो भी हम लोग कर रहे हैं सेल्फ कर रहे हैं, किसी की कोई मदद हम लोगों को नहीं मिलती। अपने सामाजिक जो व्यक्ति हैं, जो कुछ अपने क्षेत्र के लोग हैं, वो हम लोग को मदद करते हैं। लेकिन मैं यही कहना चाहूँगा कि मान लीजिए कि हमें कहीं पर भी हमने कोई शूट किया या कुछ भी किया, तो उसका कंपेयर आप बहुत बड़े लेवल से या bollywood इंडस्ट्री से बिल्कुल मत कर दीजिए, क्योंकि अभी हम लोग की शुरुआत है।
आपको कंपेयर करना है तो आप किसी भी, जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल दूंगा कि मान लीजिए हमारे यहाँ का भूरागढ़ का किला बहुत फेमस है, ऐतिहासिक धरोहर है। आपने वहाँ पर एक शूट किया, हमने भी किया, हमारी जो कमी है आप वहाँ पर जाइए, उस चीज़ को आप बनाइए, बनाने के बाद आप लाइए पब्लिक में, हम देखें तो हमें लगे कि नहीं यार ये हमारे क्षेत्र की चीज़ है, करके दिखाइए। आलोचनाएं और ज्ञान देना कि नहीं ऐसे से ऐसा होना चाहिए, ये दोनों में बहुत अंतर होता है।
बिल्कुल।
अच्छा ज्ञान होता है तो हम लोग ज़रूर एक्सेप्ट करते हैं क्योंकि हम लोग सीख रहे हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि हम सब परिवार हैं, हम अपने क्षेत्र के लिए काम कर रहे हैं, तो कमियों की बजाय हम लोगों को सपोर्ट करिए, प्रमोट करिए, क्योंकि जितने भी कलाकार हैं वो सब आप हम सबके परिवार के ही बीच से हैं, तो सपोर्ट करना चाहिए उन्हें।
अच्छा, लेकिन हमको एक रहस्य पता चला है, इस बार आप जो आपकी वेब सीरी-, वेब सीरीज आ रही है अपकमिंग, उस पर बुंदेलखंड से मुंबई के लोगों को, bollywood को चैलेंज दे रहे हैं, ऐसी शूटिंग हुई है, ऐसे दृश्यों का फिल्मांकन किया है आपने, तो कैसे, कैसा है वो चैलेंज?
चैलेंज तो नहीं देंगे bollywood को, क्योंकि अब तो उनके पास देखिए सबसे बड़ा फाइनेंशियल बहुत मजबूत रहते हैं वो लोग। लेकिन हाँ, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अपने क्षेत्र में हम लोग के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था इसको शूट करना, और जिस प्रकार हम लोगों ने इसको बनाया है, निश्चित ही बुंदेलखण्ड के सभी हमारे जितने भी आदरणीय बंधुगण, जितनी भी पब्लिक है, उन्हें पसंद बहुत आएगी। उन्हें खुद खुशी होगी कि नहीं, इन्होंने इस फिल्म को एक अच्छे लेवल से बनाने की कोशिश की है और बनाया भी है। तो ये चैलेंज फिर वो हमारी फिल्म से भले जब वो आ जाए तो दूसरों को चैलेंज कर सकते हैं कि देखिए यहाँ पर इन लोगों ने ऐसा बनाया तो आप लोग भी आइए और ऐसा बनाइए। तो ये चीज़ है इस पर।
अच्छा, एक अंतिम सवाल है, ज्ञानवापी में शंकर जी मिले हैं, आपके अपकमिंग वेब सीरीज में भी भगवान शंकर हैं, वो प्रकट होंगे आपकी मूवी में भी, और क्या कुछ कहेंगे आप दर्शकों से कि UP90 की जो वेब सीरीज आ रही है उसको ज़रूर देखें, क्या कारण हो सकता है देखने का?
मैं तो सभी दर्शकों से यही कहूँगा कि जो हमारी UP90 सीजन 2 वेब सीरीज आ रही है उसको ज़रूर देखें, और इसलिए भी देखें कि इसमें आपके क्षेत्र के कलाकार हैं, आपके देखने से, आपके शेयर करने से उनके भविष्य में बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा। बहुत मेहनत की है, बहुत कठिनाई से बहुत बड़े चैलेंज निपटाए हैं। इस तरह की गर्मी में हम लोगों ने शूटिंग की है, आप देखेंगे तो आप लोगों को भी लगेगा। दूसरा, इसमें महाकाल जी, शंकर भोले बाबा जी का गाना है, एक बूटा सॉन्ग भी है हम लोगों का। तो मैं यही चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दें, और काल्पनिक कहानी है लेकिन क्षेत्र पे ही पूरी बुंदेलखण्ड की शूटिंग है, बुंदेलखण्ड के ही पूरे कलाकार हैं, सब कुछ बुंदेलखण्ड का है। तो मैं यही चाहूँगा कि ज़रूर से ज़रूर देखें।
बिल्कुल, तो सुना आपने praveenchauhan जी को, जिन्होंने बताया UP90 के बारे में और उनचास डिग्री पारा, और ये तो रिकॉर्ड की बात है, संभवतः पचास डिग्री भी क्रॉस कर गया हो।
उस पारे में इन्होंने जाकर के मेहनत करके आपके लिए शूटिंग की है, बुंदेलखंड के लिए शूटिंग की है। जैसा कि वो कहते हैं कि मैं खुद को उभारने के लिए नहीं, बुंदेलखंड को उभारने के लिए काम कर रहा हूँ, यहाँ के प्रतिभाओं को उभारने के लिए काम कर रहा हूँ। तो उम्मीदें हैं कि आपको UP90 का आप लोग UP90 को आप लोग काफ़ी प्यार देंगे और सहयोग करेंगे। और बुंदेली तो वैसे भी प्रसिद्ध हैं सहयोग करने के लिए। बने रहिए हमारे साथ फुल स्टॉप में। फिर मिलेंगे हम किसी और मुद्दे के साथ, किसी और कलाकार के साथ।